जनशक्ति से मैं राहुल निमेश आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल JAI JANSHAKTI में। गाइस, बहुत सारे मेरे भाई instant personal loan के लिए बहुत ज़्यादा यूट्यूब पर सर्च कर रहे हैं कि उन्हें कहीं से भी instant personal loan मिल जाए। उन्हें बहुत सारे इस तरीके का थंबनेल्स देखने को मिलते हैं कि पाएँ चुटकियों में पाँच लाख रुपए का लोन, पाएँ चुटकियों में दस लाख रुपए का लोन, पाएँ चुटकियों में आठ लाख रुपए का लोन। इस तरीके के बहुत सारे थंबनेल आपको देखने के लिए मिलते हैं। वहाँ पर यह भी बताया जाता है कि विदाउट पेपर वर्क है, कोई किसी प्रकार का कोई पेपर वर्क नहीं है और आपको यहाँ पर ये लोन जो है इतना मिल जाएगा। आपको क्या करना है, आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और प्लस अपना आधार कार्ड, अपना पैन कार्ड ये आपको वहाँ पर फिल करना है और आपको चुटकियों में इतना लोन मिल जाएगा। लेकिन जब व्यक्ति वहाँ पर विजिट करता है और विजिट करने के बाद में उस एप्लीकेशन को पूरे तरीके से डाउनलोड करता है, डाउनलोड करने के बाद में सारी जो स्टेप्स है फॉलो कर लेता है, उसको कितने रुपए की लिमिट दिखाई जाती है, हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये की। जब व्यक्ति वहाँ पर कस्टमर केयर में कॉल करके कहता है कि भाई आप लोगों ने यहाँ पे दिखाया था, मतलब ये सब दिखाया था और आप लोगों ने कितना दिया, हज़ार रुपये का या दो हज़ार रुपये का लोन, ठीक। उसके एवज़ में व्यक्ति से ये लोन वाले क्या करते हैं, तीन हज़ार रुपये या चार हज़ार रुपये लेते हैं, दो हज़ार के तीन हज़ार, चार हज़ार। और व्यक्ति अगर पेमेंट करने में एक दिन भी डिनाई कर दे, आप लोग जानते हैं आपको प्रताड़ित किया जाता है, आपको डराया जाता है, आपको धमकाया जाता है। तो मेरे भाई आप लोग एक सोचने वाली बात है ना, एक कॉमन सेंस वाली बात है। आप instant personal loan के लिए लगातार एप्लीकेशन सर्च करते हैं और आपको लगता है क्या कोई ऐसी एप्लीकेशन है जो आपको पाँच लाख या दस हज़ार, सॉरी पाँच लाख या पचास हज़ार लोन दे देगी? बताओ मुझे कोई ऐसी एप्लीकेशन हो तो। मैक्सिमम मैं देखता हूँ जितनी भी लोन एप्लीकेशंस मैंने देखा है, ये इंसान को चार या पाँच हज़ार रुपये लोन देती हैं और उसके बाद में उसे अपने ट्रैप में फंसा लेती हैं कि भैया आप इतना पेमेंट कीजिए, आपका फिर लिमिट बढ़ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इस तरीके की सारी बातें आपके सामने निकल करके आती है। आप एक बार इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं बट फिर आप इनके चक्कर में पूरे तरीके से फंस जाते हैं। तो गाइज़ आज मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूं कि जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा कि ये लोग आपको साथ में ऐसा क्यों करते हैं और आपके साथ में इस तरीके की दिक्कतें क्यों आती हैं। तो चलिए बताते हैं हम आपको ये कुछ वो स्पेशल बातें। मेरा जो डेढ़ साल का एक्सपीरियंस है इन लोन एप्लीकेशंस को लेकर के, देखिए आप लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप किसी भी instant personal loan app का डाउनलोड करके लोन ना लें, क्योंकि देखिए अगर आप इनसे लोन लेंगे तो आपके भविष्य को पूरे तरीके से ख़राब भी किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? देखिए ये पहला काम क्या करती हैं, आपका जो डिवाइस है उसका पूरा एक्सेस ले लेती हैं। पूरे डिवाइस का एक्सेस लेने के बाद में इनको पता लग जाता है कि व्यक्ति कैसी कैसी गतिविधियाँ अपने फ़ोन में कर रहा है, क्या सारी चीज़ें कर रहा है। मतलब एक इंटरनल ये इंक्वायरीज़ करती हैं, जो हमने आज तक देखा है, जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है। आपके डिवाइस के फ़ोटो भी चोरी हो सकते हैं, आपके डिवाइस का पूरा कॉन्टैक्ट लिस्ट चुरा करके उसको मार्केटिंग के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। आपके डिवाइस का आ, कहते हैं आ, कुछ भी मतलब आपकी कोई स्पेशल डॉक्यूमेंट्स है आपके डिवाइस में, वो भी लीक हो सकते हैं। तो देखिए आप कुछ आ, मतलब जल्दबाजी के चक्कर में आप अपना बहुत ज़्यादा लॉस कर सकते हैं। देखिए ये कोई भी आपको पाँच लाख या दस लाख का लोन नहीं देने वाली। आप इस बात को सोचिए ना, जो किसी प्रकार की कोई गारंटी नहीं है और कुछ भी आपसे नहीं ले रहे, ये पाँच लाख का दस लाख का लोन कैसे दे देंगे? अब आप कहेंगे कि सर जी ये दो हज़ार तीन हज़ार भी कैसे दे देते हैं? देखिए ये बांटते हैं, पूरा पैसा डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, दो हज़ार तीन हज़ार रुपये आपस में, मतलब उससे लिया उसको बांट दिया, उससे लिया उसको बांट दिया। मान लीजिए इन्होंने अपना मार्केट में लगा लिया पंद्रह हज़ार रुपये, ठीक है। अब पंद्रह हज़ार रुपये इन्होंने कितने लोगों को दे दिए? हज़ार हज़ार करके सात लोगों को दे दिए। अब सात लोगों से इनको भाई ब्याज भी आएगा उस पर, और ब्याज आने के बाद में फिर उसके डबल हो ही जाते हैं। अगर एक व्यक्ति भी डिफ़ॉल्ट हो गया, दो व्यक्ति भी डिफ़ॉल्ट हो गया, तो ये उनका पैसा यहाँ रिकवर हो जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, अगर आप चाहते हैं अपने डेटा की सुरक्षा, अगर आप चाहते हैं आपको किसी प्रकार का इशू ना हो, तो आप ऐसी किसी एप्लीकेशन पे ट्राई ना करें। ये कोई भी आपको पाँच लाख का लोन नहीं देंगी, सिर्फ और सिर्फ आपको भ्रमित किया जाता है और आपको इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। मेरा वीडियो अगर आपको ये अच्छा लगा है, लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएँ। कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्या आप भी इनकी सच्चाई जानने के बाद में लोन लेंगे? ज़रूर बताएं कमेंट में, कमेंट सेक्शन खुला है।